विभिन्न परीक्षाओं के उम्मीदवारों को अलग अलग परीक्षा के जाल से छुटकारा दिलाने के लिए केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी की स्थापना को मंजूरी दे दी है और राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी का काम आम पात्रता परीक्षा आयोजित करना और भर्ती प्रक्रिया को आसान बनाना होगा।
देश में हर साल करीब ढाई करोड़ लोग सरकारी नौकरी पाने की चाह में परीक्षाएं देते हैं, लेकिन कई मर्तबा परीक्षाओं की तारीख या परीक्षा केंद्र के बीच लंबी दूरी के सफर के चलते उनकी कोई परीक्षा छूट जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। National Recruitment Agency द्वारा आम पात्रता की एक परीक्षा आयोजित किए जाने से छात्रों की परेशानियां दूर होंगी।
ये it will be a saving on the state exchequer, it will be saving on the personal cost, and it will be huge convenience. So in other words, it is a combination of convenience and cost effectiveness. This is in keeping with the cooperative federalism. We are in fact facilitating even the selection processes undertaken by the individual state governments. उनका स्टेट एक्सचेकर बचेगा, उनकी व्यवस्था बचेगी, एक चरण उनका क्रॉस हो गया।
फिलहाल शुरुआत में तीन एजेंसीज को इसके दायरे में लाया गया है। इनमें एसएससी, आईबीपीएस और आरआरबी शामिल है। आगे अन्य भर्ती एजेंसियों को भी इसमें शामिल किया जाएगा। ये एजेंसी 12 भाषाओं में परीक्षा का आयोजन करेंगी। इसका स्कोर तीन वर्ष के लिए मान्य होगा। उम्मीदवार अपने अंकों में सुधार के लिए आगामी परीक्षा में बैठ भी सकेगा। परीक्षा के प्रश्न एक संयुक्त प्रश्न बैंक से लिए जाएंगे। शुरुआत में हर साल दो बार परीक्षाएं आयोजित कराई जाएंगी।
तो ये National Recruitment Agency एक सोसाइटी होगी, autonomous society under Societies Act. तो इसमें तीनों एजेंसीज के रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, जैसे मैंने कहा एसएससी के, आरआरबी के और आईबीपीएस के, तीनों के रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे इस सोसाइटी को फॉर्म करने में, गवर्निंग बॉडीज में। ये कंडक्ट करेगा टायर वन एग्जामिनेशन।
परीक्षा के लिए देश के प्रत्येक जिले में कम से कम एक परीक्षा केंद्र का गठन किया जाएगा। इससे परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों को लंबी दूरी तय नहीं करनी होगी। NRA को स्थापित करने के लिए शुरुआती तीन सालों में एक हजार पाँच सौ सत्रह करोड़ सत्तावन लाख रुपए खर्च होंगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.